नव दुरगा यानी मादुरगा के नव रूप इन नव रूपों में नव उशदियां भी विराचती हैं मा अम्बे के ये नव रूप जो समस्त रोगों से बचा कर जगत का कल्यान करते हैं नवदुर्गा की नव औशदी सोरूपों को सबसे पहले मारकंडी चिकत्सा पद्धधी के रूप में दर्शाया गया और चिकत्सा प्रणाली के इस रहसी को ब्रंभाजी के द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया ऐसा माना जाता है कि ये औशदीया समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली और उनसे बचा रखने के लिए एक कवच का निर्मान करती हैं इसलिए इसे दुर्गा कवच कहा गया इनके प्रियोग से मनुष्य अकाल मृद्धु से बचकर लंभी आयू जीता है तो आईए नव अशदियां जिन्हें नवदुर्गा के रूप में जाना गया हम उनकी बात करेंगे नवदुर्गा का तीसरा स्वरूप है चंद्रघंटा इसे चंदसूर या चमसूर कहा गया है ये एक ऐसा पौधा है जो धनिये के समान है इस पौधे की पत्तियों की सबजी बनाई होती है ये आशदि मोटापा तूर करने में लाबप्रद है इसलिए इसे चर्म हंती भी कहते हैं शक्ति को बढ़ाने वाली रिदय रोग को ठीक करने वाली चंद्र का आशदि है आता इस बीमारी से संबंधित रोगी को चंद्र घंटा की उपासना करनी चाहिए अगली कड में हम बात करेंगे देवी मा के चौथे स्वरूप कुश्मांडा देवी की और जानेंगे कुश्मांडा देवी के और शदिय महत्तो के बारे में यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अन्रोध है कि हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें देवी मा की गरपाया आप पर सदयों बनी रहे जै मादूर के